नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है 10 मिनट समरी ऑफ लेक्चर 18 में। तो हमारा ये जो मॉड्यूल चल रहा है अभी इंडियाज इंडिपेंडेंस स्ट्रगल, आज सुबह मैंने इसका छठा लेक्चर कंडक्ट किया। बहुत ही काफी वास्ट लेक्चर रहा, खिलाफत, non cooperation, pro changes, no changes, revolutionaries, सब पर बात हुई, खूब सारी बातें हुई, बहुत मजा आया। अगर आपने अभी तक कोर्स ज्वाइन नहीं किया है, गलती कर रहे हैं, तुरंत ज्वाइन कर लीजिए। बहुत बढ़िया गति से कोर्स चल रहा है, इतने बढ़िया डिलीवरेबल्स इतने अफोर्डेबल तरीके से आपको कोई नहीं दे सकता। आइए हमारे साथ जुड़ें और अपने जीवन में एक नया नॉलेज का प्रकाश। पहला मॉड्यूल कंप्लीट हो चुका है, दूसरा मॉड्यूल चल रहा है। इस शनिवार से हमारा तीसरा मॉड्यूल शुरू हो जाएगा, टेक्नोलॉजी एंड एनवायरनमेंट इश्यूज। वो तो बड़ा क्रांतिकारी मॉड्यूल है, पंद्रह लेक्चर्स होंगे उसमें। तो छह लेक्चर हो गए, चार बचे हैं, सबकी समरीज मैं आपको दूंगा। तो आज हमने क्या क्या पढ़ा ये देखिए। आज का सिलेबस काफी वास्ट सिलेबस है और ये सारी चीजें हमने बराबर आज सवा दो से ढाई घंटे लेक्चर चला हमारा और बहुत बढ़िया गया, बहुत मजा आया। साथ में प्रीलिम्स के क्वेश्चंस भी अच्छे से डिस्कस हो गए। तो सबसे पहले आज हमने छोटा सा एक रिकैपिचुलेशन पिछली क्लास का किया कि वर्ल्ड वॉर और प्रथम विश्व युद्ध और भारत के नेशनलिस्ट आंदोलन के बीच की कॉमन कड़ियां कहां कहां थी, इन्हें फिर से देखा, वही हैंड रिटन चार्ट। फिर हमने प्रथम विश्व युद्ध, उस्मानी साम्राज्य, खिलाफत और भारत, इस पे काफी बातें की। प्यारे दोस्तों, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग समय रहा है। 1910 का जो दशक था, यूरोप में तो पूरी की पूरी उथल पुथल भयानक मची हुई थी, लेकिन वही उथल पुथल पूरी इंपोर्ट होकर भारत भी आ गई थी, क्योंकि यहां से लाखों लोग लड़ने भी गए थे। कांग्रेस और गांधी का समर्थन भी था इस उम्मीद में कि स्वराज मिल ही जाएगा, लेकिन अंग्रेज तो बदमाश थे, स्वराज कहां देने वाले थे। तो उस्मानी साम्राज्य, उसे जिस प्रकार से साइकीज पिको एग्रीमेंट के तहत तोड़ा जा रहा था, तो भारत के मुसलमान खिलाफत बचाने के लिए खड़े हो गए थे। ये तीन एग्रीमेंट्स पे आज डिटेल में बात हुई और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का भी एक रिवीजन हुआ। हालांकि वो मैं अलग से major events in world history में कवर करूंगा। अब कई लोगों को अक्सर ये खलीफा, कैलिफेट, खिलाफत ये समझ ही नहीं आता है। इसके लिए इस्लाम की थोड़ी सी बुनियादी शुरुआती दौर से पढ़ते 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 सारे जितने भी कैलिफ्स हुए हैं अभी तक, उस पर थोड़ा सा हमने एक सेक्शन तैयार करके दे दिया। हालांकि एंशिएंट इंडिया का मॉड्यूल जो मैं आखिरी में लूंगा उसमें तो मैं ये डिटेल में पढ़ाता हूं, जब अरब आक्रमण वगैरह हुए थे सिंध पर, उसके कंटेक्स्ट में हम पढ़ लेते हैं। लेकिन आज भी फिर पैगंबर मोहम्मद के बाद जिस तरह से राशिदून कैलिफेट आई और उसके बाद में फिर उमैयद, उसके बाद अब्बासी और उसके बाद उस्मानी, वो चारों उस ऑर्डर में हमने खिलाफत के कॉन्सेप्ट में कि भाई एक यूनिवर्सल जो लीडरशिप है इस्लामिक कम्युनिटी की, उस कंटेक्स्ट में बताई। तो क्या भारत में दिल्ली सल्तनत भी उसको इस्लामिक यूनिवर्सल खलीफ मानती थी? क्या जो टिमुरीड्स थे यानी तैमूर वंशी मुगल्स थे वो भी मानते थे? इन सब चीजों पे विस्तार से बात हुई।
और मॉडर्न मुस्लिम्स का नाइनटीन सेंचुरी से इसको लेके क्या रवैया रहा है, खिलाफत को लेके। इन सब चीजों पे बात हुई। ऑटोमन एम्पायर का पूरा का पूरा ब्रेकअप, उनके उस्मानी सुल्तानों की बात हुई, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क जिन्होंने आधुनिक टर्की बनाया, ये कैसे बना दिया और कैसे टर्की की पूरी दिशा और दशा बदल के रख दी, ये हमने समझा, और कैसे रजब तैयब अर्दोआन उस सबको रिवर्स करने में लगे हुए हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर पे एक बेसिक इनपुट दे दिया कि भाई उसके सात परिणाम क्या हुए थे, तो ये उसके सात परिणाम थे। भारत के कंटेक्स्ट में इसको समझाना इंपॉर्टेंट था, हालाँकि जैसे मैंने पहले भी कहा ये मैं आगे के उसमें लेने वाला हूँ। फिर हमने हमारा फोकस भारत पे शार्प किया, खिलाफत मूवमेंट इन इंडिया कैसे आया, मोहम्मद अली शौकत अली कौन थे, क्यों ये लोगों ने शुरू किया, इनकी क्या इच्छा थी, और इसके ऊपर एक ऐसे भी दे दिया। और खिलाफत आंदोलन फाइनली किस प्रकार से अचानक से कोलैप्स हो गया, क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने ही खत्म कर दी खलीफा, और उन्होंने तो उस्मानी सम्राट को ही पर्सोना नॉन ग्राटा बोल के धक्के मार के टर्की से ही निकाल दिया। तो फिर खिलाफत आंदोलन आगे चल ही नहीं सकता था। फुल टाइमलाइन खिलाफत की हमने यहाँ बहुत अच्छे से इस तरह के जितने भी चार्ट्स मैं हमारे स्टूडेंट्स को करवाता हूँ, ये बड़े गोल्डन चार्ट्स हैं, गजब का इसमें लर्निंग होता है। फ्लो ऑफ इवेंट्स अच्छे से बता दिए कि किस प्रकार फिर गांधी युग भारत में शुरू होता है और कैसे करोड़ों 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 लोगों को बिना गोला बारूद बम बंदूकों के गांधी सड़क पे ले आते हैं। जबरदस्त क्रांतिकारी फेज था। और कैसे फिर गांधी ने विड्रॉ भी किया, जिससे फिर लोग बहुत नाराज हुए और उससे बहुत सारे रेवोल्यूशनरी आंदोलन खड़े हो गए। ये हमने फिर बात की। जलियांवाला बाग मैसेकर का पूरा का पूरा टाइमलाइन अच्छे से समझा, शहीद उधम सिंह की पूरी कहानी देखी और उसके बाद डायर और ओडवायर की कहानी को समझा। डिसऑर्डर्स इंक्वायरी कमेटी यानी हंटर कमेटी पे पूरी बात की, जिसके तीन भारतीय सदस्य जगत नारायण, चिमनलाल सीतलवाड़ और अहमद खान की माइनॉरिटी रिपोर्ट के हमने एक्सर्प्ट दिखाए कि कैसे उन्होंने धज्जियाँ उड़ा के रख दी डायर और ड्वायर की, और ये बताया कि यह अमानवीय कदम आपका था। फिर पूरी तरह से फोकस गांधी के एनसीएम और सीडीएम पर हमारा हुआ कि ये क्या था, कैसे गांधी जी को पूरा पूरा अधिकार कांग्रेस ने दिया कि अब आप भारत का पहला नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अच्छे से शुरू करें और धीरे धीरे उसको इंटेंसिफाई करें। तो अब पूरी नेशनलिस्ट आंदोलन की बागडोर गांधी जी के हाथ में आ गई, खिलाफत वाले इनके साथ में ही थे और एनसीएम जो है मजबूत होता ही गया, होता ही गया, होता ही गया और अंग्रेजों की जड़ें हिलने लग गई। गांधी ने यह वादा कर दिया था कि अगर पूरे भारत के लोग मेरे साथ जुड़ गए और तुमने वो कर दिया जो मैंने कहा है, एक तो अहिंसा, मारपीट करनी ही नहीं है, गाली गलौज करनी ही नहीं है, लेकिन कायरता नहीं दिखानी, आँखों में आँखें डाल के अंग्रेज से भिड़ना है, और जो अंग्रेजों के टट्टू हैं भाई, ultimately Indian army, Indian police, Indian जजेस, आईसीएस, आईपीएस क्या थे, सब हिंदुस्तानी थे, और वो हिंदुस्तानियों पे गोलियाँ चलाते, जलियांवाला बाग में गोली चलाने वाला तो हिंदुस्तानी आदमी था ना आफ्टर ऑल। तो उन लोगों की आँखों में आँखें डाल के आपको बात करनी है, यही नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट होता है। तो इसकी बारीकियों को हमने देखा।
किस प्रकार से अलग अलग तरीकों से पूरे भारत से करोड़ों लोग जुड़ने लग गए और फाइनली कांग्रेस ने दबाव गांधी पे डाला कि अब इसका आखिरी स्टेज सिविल डिसोबीडियंस, नागरिक सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया जाए। अब वो एक बहुत खतरनाक फेज है, क्योंकि उसमें अब गांधी जी सबको बोल रहे हैं नौकरियाँ छोड़ दो और टैक्स भरने बंद कर दो। अगर सरकारी कर्मचारी नौकरियाँ छोड़ देंगे और अगर करोड़ों लोग टैक्स देना बंद करेंगे तो सरकार का पतन तो एक महीने में ही हो जाएगा, सरकार चल थोड़ी सकती है फिर। ये स्टेज गांधी जी ले आए थे, लेकिन दुर्भाग्यवश चौरी चौरा का कांड हो गया और गांधी जी ने सब कुछ बंद कर दिया। उसके बहुत सारे लॉन्ग टर्म परिणाम हुए, बहुत लोग बहुत निराश हो गए, इंक्लूडिंग नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जो गांधी को हमेशा बहुत मानते थे। लेकिन गांधी का बिल्कुल साफ कहना था, यदि मैं नेता हूँ और यदि मोरालिटी मेरी अप्लाई होने वाली है तो तुम्हें मेरे हिसाब से चलना है, तुम अपना आंदोलन खड़ा कर लो, मेरा आंदोलन तो ऐसे ही चलेगा। इसका क्रिटिसिज्म बहुत होता है। फिर गांधी को कोर्ट में ले जाया गया गिरफ्तार करके। उसके बाद वहाँ उन्होंने जो भाषण दिया है ये इतिहास का ऐतिहासिक भाषण माना जाता है। गांधी भारत की जनता से कितना प्यार करते थे, इस भाषण को अगर आप पढ़ेंगे तो आपकी आँख में आँसू आ जाएँगे। जिस तरह अंग्रेजों की और अंग्रेजों के टट्टुओं की धज्जियाँ उन्होंने इस भाषण में उड़ाई, ये तो ऐतिहासिक है, इसके लिए बहुत ज्यादा हिम्मत चाहिए। और उन्होंने साफ बोल दिया कि तुम लोग इविल हो और तुम्हारे साथ तो मैं हमेशा ही नॉन कोऑपरेशन करूँगा, तुमको मेरे साथ जो करना है कर लो, लेकिन मैंने जो किया है इस देश के उस गरीब के लिए किया है जिसको तुम मूर्ख बना रहे हो कि अंग्रेज शासन अच्छा है। और जितने भी हिंदुस्तानी अंग्रेजों के तलवे चाट के ये कर रहे हैं वो ये समझ लें कि मैं तुम्हारी साजिश को समझ चुका हूँ। ये जो इन्होंने किया, ये भारतीय लोगों के मन में चौबीसों घंटे अंग्रेजों ने जो डर बिठा दिया था, पुलिस का, सेना का, आईपीएस का, आईसीएस का, जजेस का, गरीबी का, भुखमरी का, इन्होंने बोला कि तुम इन सारे डरों को खत्म कर दो। और इस चीज को बाद में नेहरू ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया में बहुत एनालाइज किया कि हमें गांधी ने जो सिखाया 1920 के दशक में, वो सिर्फ एक चीज थी, सारे डर छोड़ दो। और करोड़ों लोगों ने जब ऐसा करना शुरू किया, उसका असर आने वाले सालों में बहुत गहरा हुआ। चलिए, ये तो फिलोसॉफी की बातें हुई। अब एग्जाम पे वापस आते हैं। Pro changer, no changer, revolutionary. ये बड़ा खूबसूरत एक और चार्ट मैंने आज करवाया, एक एक तारीख के साथ बताया कि किस प्रकार से कई लोग जो अब ये सीडीएम वगैरह बंद हो गया, सिविल डिसोबीडियंस, तो अब कई लोग थे नो चेंजर्स, वो बोलते थे ठीक है गांधी जी के साथ ही रहेंगे, रचनात्मक कार्य करके अगले आंदोलन की तैयारी दो चार पांच छह सालों में। नो चेंजर्स यथास्थितिवादी। फिर प्रो चेंजर थे कि नहीं पीछे क्यों हटना, इलेक्शन लड़ो, सरकार में घुसो, हर तरफ अंदर से परेशानियाँ खड़ी करो सरकार के लिए, युगांतकारी। और तीसरे थे रेवोल्यूशनरी, बम उठाओ और मारो इस अंग्रेज के सर पे, खत्म कर दो इन सबको, खदेड़ो हिंदुस्तान से। तीनों धाराएँ कांग्रेस के अंदर से फूटी और ये तीनों धाराओं ने आगे बहुत काम किया।
मोतीलाल नेहरू, पूरी लाइफ स्टोरी यहाँ पर हमने प्रस्तुत की। कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी कहाँ से आई, उसने क्या काम किया, क्यों किया मदन मोहन मालवीय जी और बाकी के लोग जो रिस्पॉन्सिविस्ट ग्रुप में निकले थे उनकी क्या मांगे थी, मोहम्मद अली जिन्ना का इस समय क्या कंट्रीब्यूशन था। नो चेंजर्स ने सामाजिक कार्यों पर अपना पूरा फोकस रखा। इस सब के बीच में, क्योंकि गांधी विड्रॉ हो गए थे थोड़े से, सांप्रदायिकता को अपना सिर उठाने का मौका मिला और बहुत सारे सांप्रदायिक दंगे, हिंदू मुसलमान दंगे हुए। इन दंगों का नेट नेट प्रभाव यह हुआ कि बहुत सारे आदर्शवादी युवा, शहीद आजम भगत सिंह जैसे, उन्होंने धर्म ही छोड़ दिए। उनका यह कहना था कि अगर धर्म का मतलब एक दूसरे का गला काटना है तो मैं नास्तिक ही सही, और ये भगत सिंह की राइटिंग्स में मिलता है। इस सब पे काफी विस्तार में बात हुई। उसके बाद हमने बात की स्लो डिटीरियोरेशन के पीरियड की कि कैसे धीरे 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 चीजें बिगड़ने लगीं, लेकिन इसी बीच अंग्रेजों ने ही साइमन कमीशन लाया तो वो चिंगारी आ गई कि फिर से सब एक हो गए। सोवियत संघ की स्थापना हो चुकी थी और दुनिया में समाजवाद और वामपंथ की बहुत तगड़ी उदय की फेज शुरू हो गई थी। भारत में चारों तरफ सोशलिज्म और कम्युनिज्म की स्पार्क्स फैलने लग गई थी। उस बारे में हमने बहुत डिटेल में यहां पे चर्चा की। रेवोल्यूशनरीज का जो राइज हुआ, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन हो, जो बाद में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन बना, इसके ऊपर काफी बात हुई। मास्टर सूर्या सेन पे बात हुई, लाला लाजपत राय को किस प्रकार से स्कॉट ने मारा और उसको मारने के चक्कर में किस प्रकार से सॉन्डर्स मारा गया और बाद में सीएलए में बम फोड़ के ये सब गिरफ्तार हुए। काकोरी रेवोल्यूशन पे डिटेल में बात हुई, किस प्रकार से बम मारने के बाद में बटुकेश्वर दत्त हो या सरदार भगत सिंह हो, वो छोड़ के भागे नहीं, वो खड़े रहे वहां पे। बम ऐसा बनाया था कि लोग मरे नहीं। उन्होंने पैम्फलेट फेंके और उन्होंने ये कहा, तुम सब बहरे हो गए हो, तुम्हें जगाने के लिए बम फोड़ा है। भगत सिंह कहते थे कि क्रांतियां बमों से, बंदूकों से, गोलियों से नहीं आती हैं, क्रांतियां विचारों से आती हैं। तो ये एक अलग कैटेगरी के लोग थे सारे, एक बहुत अलग तरह के लोग थे। इनके नाम का इस्तेमाल बहुत सारी पार्टियां भारत में करती रही हमेशा, लेकिन इनके ओरिजिनल विचारों को पढ़ने की जहमत बहुत कम लोग उठाते हैं। तो जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस हो गए, शहीद आजम भगत सिंह हो गए, इनके ओरिजिनल विचारों को अगर आप पढ़ेंगे तो बड़ा मजा आएगा आपको। राम प्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद, मास्टर सूर्या सेन तो अलग ही कैटेगरी में थे। उन्होंने पूरे अंग्रेजों के हथियार गृह को ही लूट के सरकार घोषित कर दी थी, प्रोविजनल रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट। तो ये इतनी ऊंची कैटेगरी के लोग, इतने बड़े रेवोल्यूशनरी रहे हैं कि जिनको पढ़ें तो हमें समझ में आता है कि कितने ऑर्गेनाइज तरीके से अंग्रेजों का रेजिस्टेंस हुआ। फाइनली तीनों स्ट्रीम्स का हमने समरी दे दी और प्रीलिम्स के बहुत सारे क्वेश्चंस भी आज डिस्कस हुए। कोशिश यही है कि 700 से 800 क्वेश्चन प्रीलिम्स के कोर्स के अंदर ही हम करा दें। मेंस के क्वेश्चन भी हम लगातार लोगों को बताते चलते हैं। पैरेलल में पावर ऑफ टेन का भी आज हमने सेशन 107 बच्चों के लिए रिलीज किया।
जिसमें हमने रो वर्सेस वेड कंट्रोवर्सी पूरी समझाई, जिसमें हमने अग्निपथ का फिर से पूरा एनालिसिस लिया, जिसमें हमने एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट्स की बात की, यूक्रेन के लॉन्ग वॉर की बात की, ऐसी बहुत सारी चीज़ों जीएसटी के पाँच साल के। तो ये सब पैरेलल में चल रहा है। आपने अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया, नीचे ज्वाइनिंग की लिंक है, तुरंत ज्वाइन करें, आपको बहुत मजा आएगा और आप जीवन में एक बहुत अच्छी दिशा लेंगे। आज के लिए इतना ही। कल दस मिनट की समरी के साथ फिर हाजिर हो जाऊंगा। डेढ़ सौ लेक्चर का कोर्स है, सबकी समरीज दूंगा। हर मॉड्यूल का पहला लेक्चर फुल रिलीज होगा, तो इस सैटरडे का जो लेक्चर होगा वो यूट्यूब पर फ्री में फुल रिलीज होगा। मेरी तरफ से इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।